हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में। सो दोस्तों, आज का जो वीडियो सैमसंग गैलरी के ऊपर है, आज हम जो सैमसंग गैलरी के कुछ हिडन फीचर्स हैं, हिडन सेटिंग्स हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा कम लोग जो हैं जानते हैं। ठीक है, अगर आपके पास सैमसंग का डिवाइस है One UI का, तो ज़रूर इस वीडियो को देखना, स्किप मत करना, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा सैमसंग गैलरी के हिडन फीचर्स। और दोस्तों, अगर आप मुझे पहली बार इस चैनल में विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह की अमेजिंग वीडियोस अपलोड होती रहती हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। अगर आप मेरे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो उसका भी चैनल का लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप वहां पे आके सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए अब हम जो है गैलरी के हिडन फीचर के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। तो चलिए हम अपनी गैलरी यहाँ पे ओपन करते हैं। गैलरी ओपन हो गई। गैलरी ओपन होने के बाद पहले तो आपको मैं इन चार फीचर्स के बारे में बताऊंगा, तो ध्यान से देखना, बिल्कुल बारीकली बताऊंगा, बिल्कुल डीपली बताऊंगा, तो ध्यान से देखना। तो पहले हम पिक्चर्स वाले ऑप्शन में आते हैं। तो पिक्चर वाले ऑप्शन में आपकी सभी पिक्चर्स यहाँ पे ओपन हो जाएंगी, जो भी आपके डिवाइस में पिक्चर्स हैं। ठीक है, उसके बाद एल्बम आ जाती है हमारी। तो यहाँ पे आपने जो एल्बम यहाँ पे क्रिएट किए हैं आपने, वो सभी एल्बम यहाँ पे शो हो जाएगी। जैसे कैमरा हो गया, स्क्रीनशॉट्स हो गए, डाउनलोड्स हो गए, जो भी अपने रखे हुए हैं, वॉलपेपर वाले आ गए हमारे, जो भी आपने यहाँ पे एल्बम्स क्रिएट यहाँ पे की हुई है, सभी यहाँ पे शो हो जाएंगी। जैसे इंस्टाग्राम की आ गई, इंट्रो की आ गई, मोबाइल पिक्चर्स की आ गई, तो यहाँ पे मैंने एल्बम क्रिएट करके यहाँ पे रखी हुई है। उसके बाद है हमारा स्टोरीज। तो स्टोरीज में बहुत ही अमेजिंग फीचर यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। जैसे कि स्टोरीज में क्लिक करेंगे यहाँ पे तो आपकी स्टोरीज ऑटोमेटिकली यहाँ पे चलना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे यहाँ पे तो आप कोई भी स्टोरीज यहाँ पे ऑटोमेटिकली रन करवा सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे स्टोरीज रखी हुई है तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्टोरीज चलना स्टार्ट हो गई है। ठीक है, वैसे यहाँ पे बहुत सारी स्पेशल डे आ गया हमारा, और यहाँ पे स्टोरी बन जाती है खुद, जो स्पेशल डेज की आपकी स्टोरी होती है यहाँ पे ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाती है। उसके बाद शेयर्ड, शेयर्ड वाला ऑप्शन में आपको बहुत अमेजिंग यहाँ पे फीचर है जो कि बहुत ही ज्यादा कम लोग जानते हैं। एक्चुअली क्रिएट शेयर्ड एल्बम होता क्या है, जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप अपने कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप अपने जो कॉन्टैक्ट्स हैं, आपके जो मेन मेन कॉन्टैक्ट्स हैं, आप चाहते हैं उनके साथ अपनी स्टोरी जो है शेयर करें, अपनी फोटो जो है, अपनी एल्बम शेयर करें, यहाँ से कर सकते हैं इजीली तरीके से। आपने सिंपली यहाँ पे कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करने हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल के सभी कॉन्टैक्ट्स आ जाएंगे, आप वो कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लेंगे तो आप उनके साथ अपनी जो एल्बम है वो शेयर कर पाएंगे। मतलब कि आपके डिवाइस की जो फोटोज है वो दूसरा बंदा अपने फोन में देख पाएगा, है ना। अमेजिंग फीचर, ये फीचर बहुत ही अमेजिंग है। आप किसी भी अपनी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड किसी के साथ भी अपने कॉन्टैक्ट्स जो है सॉरी अपनी फ़ोटोज़ जो है शेयर कर सकते हैं अपने कॉन्टैक्ट्स के थ्रू, ठीक है। उसके पास भी सैमसंग का डिवाइस होना चाहिए तभी उसको शो होगा, ठीक है। ये थे हमारे चार फीचर। उसके बाद हम नेक्स्ट फीचर के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे वीडियोस, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपकी सभी वीडियोस यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। जितनी भी आपके डिवाइस में वीडियोस हैं सभी यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। उसका फेवरेट्स, आपने जो फेवरेट सेलेक्ट किए यहाँ पे फेवरेट्स आ जाएंगे हमारे। उसका रिसेंट्स आ गए, रिसेंट में कौन कौन सी फोटोज आई हैं आपको सभी यहाँ पे शो हो जाएंगी, वीडियोज होंगी चाहे चाहे फोटोज होंगी, ठीक है। उसके बाद हमारा सजेस्टेड, सजेस्टेड में जाएंगे तो आप यहाँ पे सजेस्टेड वीडियोस आपको फोटोज यहाँ पे शो हो जाएगी, जो आपकी सजेस्टेड में आएंगी यहाँ पे शो हो जाएगी। तो यहाँ पे सभी जितनी भी फोटोज हैं आपकी सजेस्टेड की यहाँ पे शो हो जाएंगी, है ना कमाल का। उसका हम थ्री डॉट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, कर दिया। फिर आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ से आप हाइड टू अनहाइड एल्बम, आप अपने यहाँ पे एल्बम को हाइड कर सकते हैं, जो आपकी प्राइवेट एल्बम होगी यहाँ से हाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं हाइड करता हूँ तो मैं यहाँ पे इसको, इस वाले को फोल्डर को हाइड कर देता हूँ, ये हाइड हो चुका है। अब ये ऑप्शन आपको यहाँ पे शो नहीं होगा। आपने इसे अनहाइड कैसे करना है, फिर आपने थ्री डॉट पे क्लिक करना है, फिर हाइड एंड अनहाइड पे जाना है, फिर यहाँ से आप इसे अनहाइड कर सकते हैं, मतलब कि अब वो आपको शो हो जाएगी आपकी गैलरी पे। उसका थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे क्रिएट ग्रुप का ऑप्शन आता है, आप क्रिएट ग्रुप भी कर सकते हैं। यहाँ पे रिसाइकल बिन तो आपको पता है, जो भी फोटोज आप डिलीट करते हैं वो आपकी रिसाइकल बिन में जाती है। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया, ये मैंने डिलीट की यहाँ पे रिसाइकल बिन में। तो अगर यहाँ से आप टोटली डिलीट करना चाहते हैं तो आप एम्प्टी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे एम्प्टी पे क्लिक करने के बाद एम्प्टी रिसाइकल बिन, तो आपके रिसाइकल बिन से जितने भी आपने फोटोज डिलीट किए हैं वो सभी आपके परमानेंटली यहाँ से डिलीट हो जाएंगी। जो रिसाइकल बिन रहता है यहाँ पे आपके पंद्रह दिन तक आपका जो फोटोज वीडियोज जो भी डिलीट की है वो पंद्रह दिन तक रहती है, पंद्रह दिन बाद ऑटोमेटिकली डिलीट होती है। लेकिन अगर आप पहले डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, है ना कमाल का। तो उसके बाद आते हैं हम सेटिंग वाले ऑप्शन पे। सेटिंग वाले ऑप्शन में चले गए। सेटिंग वाले ऑप्शन में आने के बाद आप यहाँ पे क्लाउड सिंक्रोनाइज का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे, तो आप यहाँ पे क्लाउड सिंक्रोनाइज कर सकते हैं, मतलब अपनी फोटो को बैकअप रख सकते हैं आप इंटरनेट में अपनी वन ड्राइव में। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, कनेक्ट करना है और आप माइक्रोसॉफ्ट का अपने अकाउंट यहाँ पे क्रिएट करना है। यहाँ पे आप अपनी फोटोज वीडियोस जो है सेव कर सकेंगे अपने क्लाउड अकाउंट में, ठीक है। जो आपका वन ड्राइव अकाउंट होता है ना, वहाँ पे आप इसे सेव कर पाएंगे। और बाद में भी अगर आप फोन को फॉर्मेट करेंगे तो उसके बाद ही आपको ये शो हो जाएगी। इसके लिए आपको माइक्रोसॉफ्ट का यहाँ पे वो अकाउंट क्रिएट करना होगा, ठीक है। उसके बाद आ गया हमारा क्रिएट स्टोरीज आ गया, ये आपको पता है ऐड इंस्टाग्राम शॉर्टकट, ये ऑप्शन है, ऑप्शन ऑन रखना। जैसे कि आप इंस्टाग्राम में कोई फोटो ऐड करते हैं तो आपकी वो गैलरी में शो हो जाएगी, ठीक है, समझ गए ना। उसके बाद आ गया हमारा कस्टमर सर्विसेज है, यहाँ पे आपका फोन नंबर आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद हमारा शो नोटिफिकेशन, ये हमने ऑन रखना है यहाँ पे। रिसाइकल बिन आपने यहाँ पे ऑन रखना, ऑफ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद तो यहाँ पे convert H D R ten plus video when sharing, तो ये ऑप्शन आपने ऑन रखना। जब आप अपनी वीडियोस को शेयर करेंगे तो एच डी आर प्लस, अगर आप एच डी आर टेन प्लस अगर आपके फीचर है तो आप उस फीचर में भी वीडियो सेंड कर सकते हैं, है ना। तो ये था आज का वीडियो, गैलरी के कुछ हिडन फीचर्स जो मैं आपको बताना चाहता था। मैं आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे, अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।